जबरन धर्मांतरण से देश को खतरा, सुप्रीम कोर्ट ने गंभीर मुद्दा बताया, केंद्र से 22 तक जवाब मांगा। नई दिल्ली, एसएनबी, उच्चतम न्यायालय ने जबरन धर्मांतरण को बहुत गंभीर मुद्दा करार देते हुए सोमवार को केंद्र से कहा कि वह इसे रोकने के लिए कदम उठाए और इस दिशा में गंभीर प्रयास करे। अदालत ने चेताया कि यदि जबरन धर्मांतरण को नहीं रोका गया तो बहुत मुश्किल स्थिति पैदा होगी, क्योंकि वे राष्ट्रीय सुरक्षा और नागरिकों के धर्म और अंतःकरण की स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार के लिए खतरा पैदा कर सकते हैं। न्यायमूर्ति एम आर शाह और न्यायमूर्ति हिमा कोहली की पीठ ने सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता से कहा कि सरकार प्रलोभन के जरिए धर्मांतरण पर अंकुश लगाने के लिए उठाए गए कदमों के बारे में बताए। पीठ ने कहा, यह एक बहुत ही गंभीर मामला है, केंद्र द्वारा जबरन धर्मांतरण को रोकने के लिए गंभीर प्रयास किए जाने चाहिए, अन्यथा बहुत मुश्किल स्थिति सामने आएगी। हमें बताएं कि आप क्या कार्रवाई करने का प्रस्ताव रखते हैं, आपको हस्तक्षेप करना होगा। मेहता ने अदालत से कहा कि इस मुद्दे पर संविधान पीठ के लिए आए और उच्चतम न्यायालय ने कथित धर्मांतरण से संबंधित मुद्दा अगर कानून की वैधता को बरकरार सही पाया जाता है तो ये बेहद गंभीर मुद्दा रखा। मेहता ने कहा कि है जो अंतर्राष्ट्र की सुरक्षा के साथ साथ आदिवासी क्षेत्रों में जबरन नागरिकों की धर्म और अंतःकरण की धर्मांतरण बड़े पैमाने पर हो स्वतंत्रता को प्रभावित कर सकता है रहा है। उन्होंने कहा कि अदालत ने कहा, इसलिए बेहतर होगा कि कई बार पीड़ितों को इस केंद्र सरकार अपना रुख स्पष्ट करे और कहा, ये और नागरिकों के धर्म और अंतःकरण की स्वतंत्रता के मौलिक इस तरह के जबरन धर्मांतरण को रोकने के लिए आगे क्या कदम उठाए जा सकते हैं, इस पर जवाबी हलफनामा दाखिल करे। पीठ ने केंद्र को इस मुद्दे पर अपना जवाब दाखिल करने के लिए 22 नवंबर 2022 तक का समय दिया और मामले की अगली सुनवाई 28 नवंबर को तय की। उच्चतम न्यायालय अधिवक्ता अश्विनी कुमार उपाध्याय द्वारा दायर एक याचिका पर सुनवाई कर रहा था, जिसमें केंद्र और राज्यों को डरा धमकाकर, प्रलोभन देकर और पैसे का लालच देकर धर्मांतरण पर अंकुश लगाने के लिए कड़े कदम उठाने का निर्देश देने का अनुरोध किया गया है। शीर्ष अदालत ने 23 सितंबर को इस याचिका पर केंद्र और अन्य से जवाब मांगा था। उपाध्याय ने अपनी याचिका में कहा है कि जबरन धर्मांतरण एक राष्ट्रव्यापी समस्या है जिससे तत्काल निपटने सकती है, लेकिन जबरन धर्मांतरण द्वारा धर्म की जरूरत है, अधिकार के लिए खतरा पैदा कर सकते हैं। समक्ष भी सुनवाई हो चुकी है। झूठ या धोखाधड़ी धन द्वारा किसी भी, उन्होंने कहा, इससे संबंधित दो अधिनियम हैं, एक ओडिशा सरकार का और एक मध्य प्रदेश सरकार का, जो छल जबरन धर्मांतरण के नियमन से संबंधित हैं, की स्वतंत्रता नहीं हो सकती। ये मुद्दे इस अदालत के समक्ष विचार के बाद की जानकारी नहीं होती है कि वे आपराधिक कार्रवाई के दायरे में हैं और वे पीड़ित कहते हैं कि उनकी मदद की जा रही है। पीठ ने कहा कि धर्म की स्वतंत्रता हो। न्यायालय ने अपने आदेश में कहा।